बालू और कीर्ति स्कूल के मैदान में खेल रहे थे। कुछ देर खेलने के बाद थका हारा बालू एक पेड़ की छांव में जाकर बैठ गया। कीर्ति बालू के पास गई और पूछा, क्या हुआ बालू? इस तरह खेल के बीच में आकर यहाँ क्यों बैठ गया? हुआ क्या है?
दीदी, धूप में खेल रहा हूँ तो ऐसे लग रहा है जैसे सूरज दादा मेरे शरीर से सारी शक्ति सींच रहे हो।
हम्म, सही कहा, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है। तो फिर चल, घर चलते हैं। पर हाँ, माँ को मत बताना। अगर माँ को पता चल गया तो वो कल से हमें खेलने नहीं भेजेगी।
हम्म, ठीक है दीदी, पर दीदी अभी के अभी मुझसे चला नहीं जाएगा। थोड़ी देर पेड़ की छांव में बैठ जाते हैं ना।
बालू की कही सुन कीर्ति थोड़ी देर पेड़ की छांव में बैठ गई। कुछ देर बाद एक आदमी भी वहाँ पर आया और पेड़ के नीचे बैठा। बालू ने धीरे से मुड़कर देखा तो वो उन्हें देखकर शॉक्ड हो गया, क्योंकि वो और कोई नहीं बल्कि उनके पिता नरेश थे।
अरे बाबूजी, आप यहाँ?
क्या बताऊं बेटा, काम निपटा कर घर लौटना ही चाह रहा था, पर रास्ते में अचानक से चक्कर आने लग गए। चलने की हिम्मत नहीं हो रही थी, इसलिए थोड़ी देर यहाँ बैठ गया। मेरी छोड़ो, तुम दोनों बताओ यहाँ क्या कर रहे हो?
बाबूजी, वो हम खेल रहे थे ना, तो सूरज दादा स्ट्रॉ लगाकर हमारी सारी शक्ति।
अरे बाबूजी, इसकी छोड़ो, वो क्या कह रहा है वो खुद भी नहीं जानता। मैं बताती हूँ क्या हुआ। दरअसल मैं और बालू खेल रहे थे ना, तो पैरों में दर्द होने लगा, बस इसलिए यहाँ पर थोड़ी देर बैठने आ गए। यूं बात को संभालते हुए कीर्ति ने कहा। कुछ देर तक वे तीनों वहीं पर बैठे रहे। थोड़ी ठंडक पड़ने पर वे तीनों घर वापस लौटे। जब तक घर लौटते, घर पर माँ शांति सो रही थी।
अरे शांति, ये क्या? पहले तो कभी तुम इस तरह दहलीज के पास सोई नहीं।
हाँ, क्या बताऊं, दरअसल वो पड़ोसन रमा है ना, वो अपने काम से मुझे कहीं लेकर गई थी। उसका काम आधे घंटे में हो गया, वापस लौटने तक हालत खराब हो गई। भीतर के कमरे में जाने तक की ताकत नहीं थी और यहाँ दरवाजे के पास हवा भी आ रही थी, तो सोचा यहीं सो लूं। उनकी बातें सुन बालू कीर्ति को साथ लिए दूसरे कमरे में गया।
दीदी, हालत खराब सिर्फ अपनी ही नहीं बल्कि माँ बाबूजी की भी है। इसका मतलब ये सूरज दादा का ही प्रकोप होगा ना?
हाँ, इस तरह अपनी सहन शक्ति खोकर तेज धूप से लू से बचकर कुछ करने के लिए हमें सोचना होगा, जिससे इस कड़कती धूप से हम खुद की रक्षा कर पाए। हम तो घर पर ही रहते हैं, हम सिर्फ खेलने के लिए तो घर से बाहर जाते हैं। अगर छांव पड़ने पर ही हम खेलने जाए तो धूप से वैसे ही बच सकते हैं, पर माँ बाबूजी तो इससे छूट नहीं सकते ना। उन्हें तो हर दिन काम पर जाना ही पड़ता है। हमारी खुशी के लिए धूप, बरसात, छांव सभी का सामना कर उन्हें काम करना पड़ता है। हमें ही उनके लिए कुछ करना होगा। कीर्ति ने अपने भाई से कहा।
फिर उन चारों ने मिलकर रात का भोजन किया। चूँकि शांति और नरेश बहुत थक चुके थे, वे तुरंत सो गए। पर बालू और कीर्ति गेंद से खेल रहे थे। अगले दिन शाम में वे दोनों उस गाँव के डॉक्टर से मिलने गए।
डॉक्टर साहब, हमें एक छोटा सा डाउट है, वो आप ही सुलझा सकते हो।
हाँ हाँ ज़रूर, पूछो क्या पूछना है?
दरअसल डॉक्टर साहब, जब हम बाहर धूप में खेलने लगते हैं, हमें ऐसे लगता है जैसे सूरज दादा हमारे अंदर से सारी शक्ति खींच रहे हों। हमें बिल्कुल भी ताकत नहीं रहती। हमें तो लगा था कि ये सिर्फ़ हमारे साथ हो रहा है, पर हमारे माँ बाबूजी का भी यही हाल है। उनकी बातें सुनकर हमने ये जाना, आखिर ये हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है डॉक्टर?
हाँ बेटा, ये सब तपती गर्मी के कारण ही हो रहा है। इससे बचने के लिए हमें सावधानियाँ बरतनी चाहिए और इसके लिए कैसी एहतियात बरतनी है, ये मैंने एक छोटी सी किताब में लिखा है। मैं तुम्हें दूँगा, तुम पढ़ लेना। अगर तुम उसे फॉलो करोगे तो ये काफ़ी होगा।
डॉक्टर ने उन दोनों को किताब दी तो वो लेकर दोनों घर चले गए। डॉक्टर की दी किताब घर पर उन दोनों ने ध्यान से पढ़ा। जैसे उसमें लिखा था, कीर्ति ने घर पर छाछ बनाया और अपने माता पिता को पीने के लिए दिया। कीर्ति और बालू ने उनके माता पिता को बताया कि धूप में काम करने जाओ तो सूती कपड़े पहने। गर्मी के मौसम में मिलने वाला और पेट को ठंडा रखने वाला तरबूज वे हर रोज घर लाते और काट कर सभी साथ में मिल बैठकर खाते। इस तरह धूप से बचने के और खुद को सुरक्षित रखने के कई तरीकों को अपनाकर वे सभी खुद को ठंडा रखने लगे।
बच्चों, कुछ दिनों से देख रहा हूँ, तुम दोनों हमारा बहुत ध्यान रखने लगे हो। हमारे लिए कई चीज़ें तैयार भी रख रहे हो। आखिर बात क्या है?
ऐसा कुछ नहीं है बाबूजी, आप और माँ हमारे लिए दिन रात मेहनत करते हो, हर पल सिर्फ़ हमारे बारे में ही सोचते हो। फिर ऐसे में हमें भी तो आपका ध्यान रखना होगा ना, इसलिए हम इसका ध्यान रखना चाहते हैं कि आप भले कितनी भी धूप में काम करो, आपको उससे कोई तकलीफ़ ना हो। बस।
बालू ने जब इतनी प्यारी बात की तो पिता ने भावुक होकर उन दोनों को अपने गले से लगाया।
हमारे लिए इतना सोच रहे हो, ये जानकर मुझे बहुत अच्छा लगा।
नरेश मन ही मन बहुत खुश हो रहा था।
जब तुम्हारी माँ ये बात जानेगी ना, वो खुशी से उछल पड़ेगी। उसे अपनी खुशी पर विश्वास नहीं होगा। वो गाँव भर में ये कहते घूमेगी कि मेरे बच्चे कितने सयाने हैं।
नरेश अपनी पत्नी शांति के पास यही बात बताने गया।
देखा ना आपने, जितना माँ बाबूजी हमारे लिए करते हैं उसमें हमने एक प्रतिशत ही कुछ उनके लिए किया होगा, पर उनके चेहरे पर इस बात की कितनी खुशी है। इसलिए उनके बच्चे होने के नाते उन्हें इस तपती धूप में तकलीफ़ ना हो, इसका ध्यान हमें ही रखना चाहिए। वो हमारे लिए जितना कष्ट उठाते हैं, हमें हमेशा उसका आभार मानना चाहिए और उनका ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि वो अच्छे रहेंगे, इसी में तो हमारी भलाई है।
तभी कीर्ति और बालू ने देखा कि शांति उनकी ओर दौड़ कर आ रही थी। बच्चों, तुम दोनों कितने बड़े हो गए हो। हम माता पिता हैं, इसलिए तुम दोनों का ध्यान रखते हैं, पर तुम दोनों ने हमारे बारे में सोचा। समझ में नहीं आ रहा कि हम दोनों तुम्हारे माता पिता हैं या तुम्हारे बच्चे। आज मैं इतनी खुश हूँ कि मेरी ही समझ में नहीं आ रहा मैं क्या बोले जा रही हूँ। माँ शांति गदगद हो उठी और बच्चों को अपने गले से लगाया। बालू और कीर्ति के माता पिता कुमार और गौरी उन्हें एक बर्फीली जगह लेकर गए।
माँ बाबूजी, आप दोनों ने बहुत बढ़िया काम किया है। घर पर इतनी तेज गर्मी सही नहीं जा रही थी। अब यहाँ पर कम से कम दो चार दिन आराम से रह सकते हैं।
ऐसा खुश होकर उसने माँ बाबूजी से कहा और जैसे ही मुड़कर कीर्ति की ओर देखा,
अरे ये क्या दीदी, यहाँ हम इतने खुश हैं और तुम हो कि मुंह लटकाए खड़ी हो।
हाँ, हम तो यहाँ बस दो तीन दिन के लिए ही आए हैं, फिर हमें वापस अपने घर ही लौटना है ना, तब अपना क्या हाल होगा, यही सोचकर डर लग रहा है।
ओफो दीदी, आगे की सोचकर दुखी होगी तो यहाँ के वातावरण के मजे नहीं ले पाओगी। चलो दीदी खेलते हैं।
बालू कीर्ति का हाथ पकड़कर जबरदस्ती उसे अपने साथ खेलने ले गया। फिर उन दोनों ने मिलकर बर्फ से स्नोमैन बनाया। स्नोमैन के साथ वो दोनों खेल रहे थे कि थोड़ी देर में वहाँ पर गौरी आई और उसने कहा, बच्चों चलो बहुत हो गया खेलना, इतनी देर तक बर्फ में खेलोगे तो सेहत बिगड़ जाएगी, चलो घर चलते हैं। सुजाता उन दोनों को जबरदस्ती अपने साथ घर ले जाने लगी।
माँ, खेलने पर भी इतनी पाबंदी क्यों है? हमें थोड़ा खेलने दो ना।
कीर्ति ने थोड़ा बर्फ इकट्ठा किया और उसे अपने माँ पर फेंका। अरे घर चलने के लिए कह रही हूँ तो मुझी पर बर्फ फेंका जा रहा है, अब देखो मैं क्या करती हूँ। फिर गौरी ने भी थोड़ा बर्फ उठाया और उन दोनों पर फेंका। इस तरह वे तीनों कुछ देर तक वहीं खेलते रहे। अरे अरे बस भी करो, चलो जल्दी घर चलते हैं, बर्फ में तुम दोनों की सेहत बिगड़ी तो तुम्हारे पापा से मुझे ही डांट पड़ेगी।
और कितनी देर तक पड़े रहोगे? माँ कब से कह रही है, अब जाग भी जाओ।
अरे ये क्या, पापा को तो कहना चाहिए घर के अंदर आओ, फिर ये जागने के लिए क्यों कह रहे हैं? ये कहकर कीर्ति ने जैसे ही आंखें खोली तो उसे पता चला वो सो रही थी। हम यहाँ क्या कर रहे हैं? अभी अभी तो हम स्नोमैन के साथ बर्फीली जगह में खेल रहे थे ना। अच्छा, पिछले एक घंटे से बिजली नहीं है और उस पर फैन भी नहीं। पसीना छूटकर तुम्हारे चेहरे पर गिरा होगा और तुमने उसे बर्फ समझकर सपना देखा होगा। तो क्या ये सब सपना था?
क्या हम किसी बर्फीली जगह नहीं गए?
दिन रात बस ऐसे ही पड़े रहोगे तो ऐसे सपने नहीं देखोगे तो और क्या होगा? नींद से जागकर पढ़ाई कर लोगे तो थोड़े मार्क्स मिल जाएंगे अच्छे।
ठीक है पापा, कल से पढ़ाई शुरू करेंगे।
अच्छा, तो आज में क्या खराबी है? हम्म, ऐसे एक एक कर कई दिन बीत गए, पर तुम दोनों के हाथ मैंने कभी किताब नहीं देखी।
कीर्ति ने अपने बगल में सो रहे भाई बालू को जगाकर कहा,
भाई ये सब तो हर रोज होता ही रहता है, तू मेरे साथ चल, मैं तुझे अपने सपने के बारे में बताती हूँ।
कीर्ति अपने भाई को घर के आंगन में ले गई और उसे अपने सपने के बारे में बताया।
क्या सच दीदी? क्या तुमने ऐसा सपना देखा कि हम बर्फीली जगह घूमने गए? वहाँ बहुत ठंड रही होगी ना दीदी?
हाँ भाई, वहाँ पर बहुत ठंडी थी। काश कि हमारा घर ऐसी किसी बर्फीली जगह होता, कितना मजा आता।
दीदी, तुम्हारी बातें सुनकर ना मुझे एक उपाय सूझ रहा है, क्यों ना हम अपने लिए बर्फ वाला घर बना ले।
क्या कहा? बर्फ वाला घर? कीर्ति को अपने साथ उस गांव में रही आइसक्रीम फैक्ट्री में लेकर गया। बालू ने कीर्ति को बताया कि फैक्ट्री में किस तरह वे अनचाहा बर्फ यूं ही गिरा देते हैं।
दीदी, तुमने देखा ना, ये वो बर्फ है जिसकी उन्हें अब कोई जरूरत नहीं। पहले तो वो पानी से बर्फ बनाते हैं जिससे उनका कोई काम निकलता है। एक बार उनका काम हो जाए तो ये बर्फ उनके किसी काम का नहीं होता। इसीलिए इस अनचाहे बर्फ को हम अगर ले जाएं तो कोई हमें कुछ नहीं कहेगा। तो क्यों ना हम इसी बर्फ से अपने लिए घर बना ले।
बालू के कहने पर उन दोनों ने वहाँ पर बेकार पड़े बर्फ के टुकड़ों को टोकरी में भरा और अपने घर पर ले आए। अपने साथ लाया बर्फ उन्होंने अपनी घर की छत पर बिछा दिया और इस तरह बर्फ के टुकड़ों के रखने से घर में बहुत ज्यादा ठंडक हो गई। इस तरह बालू और कीर्ति का जो सपना था कि बर्फीली जगह उनका एक घर हो, उन्होंने खुद ही उस सपने को पूरा कर लिया। जैसे ही बर्फ पिघलकर गिर जाती, दोनों फिर से आइसक्रीम फैक्ट्री जाते। वहाँ पर गिरे अनचाहे बर्फ के टुकड़ों को फिर से टोकरी में भरकर अपने घर ले आते और छत पर उसे रख देते। घर की छत पर जैसे ही बर्फ पिघलकर पानी हो जाता, बालू छत पर चढ़कर वहाँ पर और बर्फ रख देता। और इस तरह बालू और कीर्ति अपने बनाए उस बर्फ के घर में बहुत ही खुश रहने लगे। बालू और कीर्ति के बनाए इस अनोखे से बर्फ के घर को देखने दूर दूर से लोग आते जाते रहते। इस तरह बालू और कीर्ति के लिए गर्मी का मौसम ठंड के मौसम में बदल गया।